नमस्कार मेरा नाम रंजीत रविदास है मैंने राजनीती विज्ञान से असनात कोत्तर और प्रारंब्रिक सिक्छा में डिकलोमा किया है मुझे सिक्छा में आठ वर्सों का अनुभव है मेरा जिला लखी सराय बिहार राज का एतिहासिक और सांस्कृतिक दिर्ष्टी कोन से एक समरिध जिला है हमारे जिले में इनरदमनेश्वर, स्रिंगी रिसी, जैसे दर्जनों उत्क्रिष्ट स्रेनी के दर्शनी अस्थल है मैं वर्तमान में लखी सराय जिला अंतरगत, प्रात्मिक विद्यालय दास्टोला रामचंदरपुर में एक सिच्छक के रूप में काईरत हूँ मेरे विद्यालय में लगभग 200 बच्चे पढ़ते हैं, सभी बच्चे ग्रामीन प्रिपरिवेश से आते हैं भासा एक महतपुर्ण विशय है, मैंने इसा महसूस किया कि प्रात्मिक अक्छाओं के बच्चों में भासा का जो एक अंग है कहानी उसकी सही समझ नहीं बन पा रही है मैं चाहता था कि बच्चों में कहानी की सही समझ मने ताकि वो भासा अच्छी तरीके से सीख सके इसी भी बिशय के अध्यापन में अगर कोई भी समस्या आती है तो उसके लिए नवाचार की आविस्यक्ता होती है जब स्री अर्विंदो सोसाइटी के काईकरम ZIIEI काईकरम का परसिक्षन प्राप्त किया तो मुझे यह समझ आया को किस प्रकार बिना पैसे खर्च किये नवाचार किया जा सकता है और नवाचार करके जो भी कख्छाओं में समस्या आती है उसको हम समाधान कर सकते हैं अध्यापन के दोरान मैंने पाट साला एप का इस्तेमाल किया इसका इस्तेमाल करने से मुझे अध्यापन में बहुत मदद मिला और परसिच्छन के दोरान स्री राजीव सर का विशेश सहयोग मिला बहुत मदद किये जिससे हमें पढ़ाने में बहुत मदद मिल रही है भासा में कहानी पढ़ाने के तरीकों में एक विशेश नवाचार किया मैं कहानी को पाँच भागों में बांट कर जैसे सिर्शक, पात्र, समस्या, समाधान और सारांस पाँच भागों में बांट करके कहानी को बच्चों को पढ़ाया जिससे हम बाद में महसूस किया कि बच्चे सही परकार से उसको समझ पा रहे हैं